नमस्कार दोस्तों कैसे हैं आप लोग उमीद करती हूँ आप सभी अच्छे होंगे हमारी यूट्यूब चैनल पे आपका स्वागत है आज हम आपको काफी इजी तरीका बताने जा रहे हैं जिससे आप 2 मिनट में क्लियर टिप के कस्टमर केर से बात कर पाओगे दोस्तों वीडियो काफी ध्यान से लास्ट देखे ताकि आपको यह तरीका मालूम हो जाए कि आप क्लियर टिप के कस्टमर केर से कैसे बात कर सकते हो चलिए वीडियो सुरू करते हैं इससे पहले आप लोग वीडियो को लाइक करके चैनल को सबस्क्राइब जरूर कर लें ताकि ऐसे हैं टेकनिकल वीडियो आपको सबसे पहले मिलती रहें उमीद करती हूँ आप लोगों ने इतना काम कर लिया होगा तो अब चलिए आपको पूरी अच्छे से समझाती हूँ और दिखाती हूँ कि क्लियर ट्रिप के कस्टमर केर से कैसे बात कर पाएंगे दोस्तो अगर आप क्लियर ट्रिप यूज करते हैं आपको इससे रिलेटेड कोई प्रॉब्लम आ गई पर आपको पता ही नहीं कि कैसे आप उनके कस्टमर केर से बात करके अपने प्रॉब्लम सॉल्व कर सकते हैं पर दोस्तो आप घवराने की कोई जरूरत नहीं है हम आपको पूरी तरीका बताएंगे जिससे आप आसानी से दो मिनट में उनके customer care से बात कर सकते हैं तो दोस्तो सबसे पहले आपको अपने mobile में Google Chrome open कर लेना है इसके बाद आपको search box में जाकर clear trip customer care type करना है दोस्तो ध्यान से देखो आपको क्या type करना है एक बार फिर से देख लो आपको Google के search box में clear trip customer care type करना है अब आपको search पे click कर देना है जैसे आप search पे click करोगे वो first में एक site 100 हो रहा होगा उसे click करना है click करते हैं clear trip के official site खुल जाएगी जैसे ही आप page open होगा नीचे एक toll free नंबर 100 हो रहा होगा 9595-333-333 जैसा कि आप अपने वीडियो में दे सकते हो बस आपको इसको copy कर लेना है और अपने phone के dial box में जाकर इस नंबर को dial कर देना है डायल करते ही phone clear trip के customer care department से connect हो जाएगा आपको उनके बताये गए कुछ निर्दसों को follow करते जाना है और लगभग दो मिनट बाद ही आपकी बात clear trip के customer care से हो जाएगी जहां से आप अपने किसी भी question या कोई भी problem उस product से related उनसे पूच सकते हैं तो दोस्तों इस तरीके से आपको इस दम सही और जैनमिन नंबर मिल जाएगा जो एक दम latest working number होगा जिस पर आपकी बात हो जाएगी तो दोस्तों आपको जब भी clear trip के customer care से बात करना है आपको इसी तरीके को follow करना है इस तरीके से आपको नया नंबर मिल जाएगा जो इस समय working होगा आसा करती हूँ पूरी information आपको समझ में आ गई होगी तो दोस्तों आपको यह जानकारी अच्छी लगी हो तो आप इसे friends के साथ जरूर सेयर करें और अगर कोई problem आ रही हो तो हमें comment करके पूछ सकते हूँ तो दोस्तों ऐसी है important video देखने के लिए हमारे चैनल को subscribe जरूर कर ले और बेल आइकन को भी प्रेस करें